आज एक स्पेशल रस्मलाई के रस्पी बनाएंगे और वो भी दो तरीकों से आपको जैसे पसंद हो आप इस अंगुरी रस्मलाई को तिवहार के हिसाब से या अपने चॉइस के हिसाब से सर्फ कर सकते हो ये रस्मलाई इतनी स्पॉंजी और रसीली बनेगे कि आपके घर वाले और महमान खाते रुखनी पाएंगे और बेस्ट बात ये है कि इस रस्मलाई को बनाएंगे हम बिना मैदा और बिना कॉनफलार इस्तमाल किये मुँ में डालते हैं ये घुल जाएगे ये इतनी सॉफ्ट और स्पॉंजी रस्मलाई बनाने के ट्रिक आज मैंने आपके साथ शेयर की है इस रस्मलाई को खाते है दिल खुछ हो जाएगा ऐसी परफेक्ट मेज़िमेंट के साथ ये रस्पी बनाएंगे एक लिटर से 45 रस्मलाई बनकर त्यार होगी और जरह ये देखे ये कितनी स्पॉंजी है तीन-चर सेकेंड में ये पानी में जाते हैं ये दुबारा गोल बनकर जूसी हो जाएगी तो चलिए रसिपी को स्टार्ट करते हैं और इसे बनाते हैं कुछ खास सीक्वरिट्स के साथ वीडियो की शरुआत एक टिप से करोगी दूद उबालने से पहले कड़ाई में पानी उबाल कर पानी फेक देंगे इसे कड़ाई का पीलापन निकल जाएगा और अस्मलाई इंक्तम वाइट कलर की बनकर तयार होगी कोई भी दूद की मिठाई बनाने से पहले आप इस स्टेप को ज़रूर फॉलो करें चलिए कड़ाई साफ कर लेने के बाद मैं इसमें ले रही हो 600 ml टूंड मिल्क ये काय का दूद मैंने लिया है आप फुल क्रिम मिल्क भी ले सकते हो अब दूद को चलाते हुए इसे उबाल लेंगे दूद जब उबनने लगे तब इसमें मिलाएंगे केसर का दूद यहां मैंने आदा टीस्पून केसर को गरम दूद में एक कंटे के लिए भीगो कर रख लिया था आप केसर के जगे पर येलो फूड कलर और केसर रिसेंस भी मिला सकते हो पर essence कब मिलाना है वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी तो वीडियो skip ना करें इस stage पर डेड़ कप चीनी भी मिला लेंगे ये एक perfect measurement है त्यांद रहे deserts ठंडे होने पर चीनी अगर कम हुई तो ये फीके लगते है चीनी के मात्रा कम ना करें अब देखे केसर का रंग अच्छे से दूद में आ गया है अब इस दूद को थोड़ा गाड़ा होने तक लगातर चलाते हुई पका लेंगे अगर आप इसे instant गाड़ा बनाना चाहते हो तो half cup milk powder मिला कर उबाल सकते हो अगर आपके पास दूद पाउडर ना हो तो आप दो टिबल स्पून कॉनफलार पानी में गोल कर भी मिला सकते हो दूद थोड़ा गाड़ा हो गया है अब गैस बंद कर देंगे और इसमें मिलाएंगे स्वात के लिए आधर टी स्पून इलाईची का पाउडर आप कोई भी दूद मसाला भी मिला सकते हो मैंने यहां बदाम और पिस्टा भी मिला लिया है आप अपने चॉइस से नड्स मिला सकते हो रस्मलाई का दूद बनकर तयार है ये ना स्यादा गाड़ा है ना स्यादा पतला इसके consistency ऐसी होनी चाहिए कि रस्मलाई पर ये अच्छे से coat हो सके इसे पंके के नीचे रख लेंगे और इसके बाद हम बनाएंगे अंगुरी रस्गुले तो यहां रस्गुले बनाने के लिए मिने लिया है गाय का एक लिटर दूद ये भी toned milk है, full cream दूद लेने के जरुरत नहीं है packet पर 4.5% fat content लिखा हो तो ये रस्मलाई बनाने के लिए perfect है अब दूद को उबाल लेंगे जब तक दूद उबल रहा है तो दूद फाडने के लिए एक bowl में लेंगे 3 टेबल स्पून विनेगर और इसमें पानी मिलाकर एक diluted गोल बनाकर रख लेंगे दूद में उबाल लाने के बाद gas बन कर देंगे और 2 मिनिट के बाद करची में दूद लेकर विनेगर मिक्स करके सारे दूद के साथ मिक्स करेंगे इससे होगा ये कि छेना एक्तम soft और नरम बनेगा और ये खाने पर chewy और tight नहीं होगा अब दूसरी बात ये के रसगुले पकाते वक्ते छेना soft और smooth होनेक से spongy बन जाएगा और ये फटेगा भी नहीं अब ये ही steps पूरा दूद फट जाने तक हम repeat कर लेंगे ये देखें दूद फट गया है इस पर पूरी कटोरी diluted vinegar का इस्तमाल हो गया है कई पर थोड़ा कम लग जाता है और वो दूद के quality पर depend करता है अब एक सूती कपड़ा लेकर छेना चान लेंगे और इसे ठंडे पानी से अच्छे से धोलेंगे ताकि vinegar की smell और taste रसगुले में बिल्कुल भी ना आए दूद फाडने के लिए आप एक टीस्पॉन साइट्रिक असे पानी में मिलाकर घोल बनाकर भी इस्तमाल कर सकते हो अब next important step है excess पानी को निचोड़ना आपको छेना तब तक निचोड़ना है जब तक पानी निकल कर सफेद दूद छेने से बाहर निकलने लगता है अगर आपने बहुत ज्यादा निचोड़ लिया तो रसगुले टाइट हो जाएंगे और ज्यादा पानी रह गया तो रसगुले फट जाएंगे तो ये step ध्यान से देखे ये देखे दूद निकलने लगा है अब इसकी एक और साइन ये है कि जब छेना कपड़े से चिपकता नहीं है तो समझ जाएंगे ये next process के लिए perfect है और अगर ये कपड़े में चिपके तो दुबारा इसे निचोड़ कर पानी हटा सकते हो अब हतेली के इस हिससे से चेने को जोर लगा कर मसलना है इस वक चेना काफी तरदरा, dry और crumble texture का होता है ये देखे चेना अभी कैसे दिख रहा है और ये बात के process के बात कैसे दिखेगा इसका फरक आपको पता चल जाएगा तीन-चार मिनिट मसल कर चेने को soft कर लेंगे और एक्टम चिकना इससे बना लेंगे पर उससे पहले इसमें थोड़ा सा yellow food color मिला लेंगे जो की completely optional है इसे ये होगा कि रस्मले बिल्कुल market में मिलती है वैसे ही लगेगी तो आप इसे skip भी कर सकते हो ये देखे चेना एकदम soft हो गया है और ये plate को छोड़ने लगा है ये एकदम smooth texture का हो गया है जब इस प्रकार बिना cracks की balls बन जाए तो समझ जाए कि ये perfect बना है वरना इसे और थोड़ी देर इसे गून ले अगर आपसे अंजाने में ज्यादा पानी रह गया हो तो 2 टेबल स्पून मैदा मिला कर इस stage पर इसे अच्छे से गून कर smooth बना ले छेने के balls बनाने से पहले एक कप चीनी और साड़े चार कप पानी मिला कर इसे उबलने रख लेंगे ताकि टाइम management हो जाएगी और जब तक ये चासनी उबलने लगती है तब तक छोटे रसगूले हम shape कर लेंगे तो काम फटा फट हो जाएगा ये देखे मैंने यहाँ पर पानी मिला लिया है अब इसे gas पर उबलने रख लेंगे और अपने चोटे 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 रसगूले बना लेंगे अंगुरे रसमलाई बनाने के लिए एक तम चोटे चोटे बॉल्स बना लेंगे इन्हें उबलने के बाद ये डबल साइस के बन जाएंगे तो साइस थोड़ा चोटा ही रखना होगा और ये देखे ये बॉल्स में बिल्कुल भी cracks नहीं है वरना ये उबलते वक जहाँ पर cracks है वहाँ से फट जाएंगे इस प्रकार सारे balls बना लेंगे यहां मैंने सारी balls बना कर तयार की है ये balls smooth है और इनमें cracks बिल्कुल भी नहीं है एक साइड में पानी भी उबलने लगा है एक एक बॉल इसमें डालते जाएंगे ताकि पानी का temperature नीचे ना आए रस्कुले तभी spongy बनेंगे जब आप तेज आज पर इन्हें जो जाग उठेगा उसमें पकाएंगे तो हलवाई लोग जाग उठने के लिए रीठे का इस्तमाल करते है मेरी जो कड़ाई है उसके धकन में वेंट होने की वज़ज़ से steam skip होने लगती है तो जाग अपने आप उठने लगता है तो रीठा मिलाने की जरूरत नहीं है आप इस प्रकार का कोई धकन इस्तमाल कर सकते हो अब इनने 13 से 14 मिनिट के लिए तेज आज पर पका लेंगे आप देख सकते हो कि रसगुले का साइज डबल होने लगा है और जाग भी अच्छे से उठने लगा है बिना धकन खोले इस प्रकार आप एक बार हिसे हिला लोगे तो वो एक दूसरे से चिपकेंगे नहीं ये कढ़ाई का डायमेटर 24 cm का है और इस साइज के कढ़ाई परफेक्ट है 40 से 45 रसगुले बनाने के लिए एक्सेक्टली 13 मिनिट हो गए है गैस बन कर देंगे और ये देखे रसगुले डबल साइज के फूल गए है और देखने से ही पता चल रहा है कि ये एकदम सॉफ्ट भी बने है कुकिंग प्रोसेस रुकने के लिए थोड़ा सा बर्फ मिला लेंगे और रसगुले को 30 मिनिट के लिए फैन के नीचे रख लेंगे ताकि ये ठंडे होकर थोड़े से सेट हो जाएंगे अभी ये बहुत ज्यादा सॉफ्ट होते है तो इन्हे निकाल नहीं सकते रूम टेंपरिचर पर आने के बाद रसगुले निकाल कर सर्विंग बोल या प्लेट में निकाल लेंगे और फिर देखना मैजिक रसगुले को पहले निचोड लेंगे और जितनी बार पानी में हम इसे डालेंगे ये 3-4 सेकेंड में दुबारा सॉफ्ट, स्पॉंजी और गोल बन जाएंगे बिना एडिट के मैं आपको ये क्लिप दिखा रही हूँ ये रसगुले मार्केट में मिलते हैं उससे भी अच्छे बनेंगे तो सारी टिप्स जरूर फॉलो करें और डाउट्स अगर आपको हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे लिख कर पूछ सकते हो अंदर से ये कैसे बने है वो मैं आपको दिखाऊंगे तो रुखे वीडियो स्किप करके ना देखे ये देखे ये कितने स्पॉंजी और सॉफ्ट बने है अब इनके उपर मिला लेंगे मसाला दूद जो हमने ठंडा कर लिया है डेकोरेट करेंगे केसर के दूद के साथ जिसे हमने थोड़ा गानिशिंग के लिए साइड में रख लिया था अगर फेस्टिवल के लिए बना रहे हो तो दिल खोल कर इस पे पिस्ता बदा मिला लेंगे थोड़ा और अच्छा दिखे इसलिए थोड़ा सा ओरेंज फूड कलर भी मिला लेंगे जोकि ऑप्शनल है मेरे पास थोड़ा गुल्डन वर्क था तो मैंने वो भी लगा लिया है जिसे ये बहुत ही सुन्दर लग रही है अगर आपको ताम जाम पसंद ना हो तो इस तरह से आप इसे सिंपल भी रख सकते हो क्योंकि कई बाहर घर के बुजर्ग लोग बदाम खानी पाते है आप रसमलाई को एक दन पहले बना कर फ्रिज में ठंडा कर ले तब इसका स्वात और भी सेट होकर बढ़िया लगेगा अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे हो तो कमेंट करके मुझे जरूर बताएं और इस रेसिपी को बना कर इंजॉय करें तो त्योहर और रोकेजन के मताबक आप इसे सर्फ करें